Hey guys, welcome to Commerce ePathshala. एक बहुत ही बड़ी अपडेट एंड एक बहुत ही बड़ी बात जो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो, अभी के टाइम पे क्या हो रहा है कि लोग जो है ना Assignments जो है वो Handwritten परचेज कर ले रहे हैं कहीं से और फिर उसको जो है IGNOU के पास सबमिट कर दे रहे हैं। तो एक बहुत ही बड़ी बात निकल करके आ रही है कि IGNOU जो है इसके ऊपर सख्त एक्शन लेने वाली है। इवन वो लोग अभी मार्क्स जो है ठीक तरीके से दे नहीं रहे हैं, क्योंकि देखो अगर आप असाइनमेंट आप खुद से लिखोगे अपनी हैंडराइटिंग में होगा, भले ही आप कहीं से भी असाइनमेंट लिखो उससे फर्क नहीं पड़ता, बट असाइनमेंट जो है वो आपकी हैंडराइटिंग में होना चाहिए ताकि इससे पता चले कि आपने खुद मेहनत करी है। अब कोई एक बंदा कॉपी करके लिख रहा है और फिर उसी चीज को वो पाँच छह कॉपी सात आठ कॉपी वैसे बना करके बना करके फिर वो सेल कर दे रहा है। अब पाँच दस लोगों के पास से सौ लोगों के पास से अगर सेम Handwritten असाइनमेंट अगर कोई सबमिट करेगा तो डेफिनेटली उनको तो पता चल ही जाना है कि वो लोग जो है, आप लोग जो है ठीक तरीके से लिख नहीं रहे हैं, खुद से लिख नहीं रहे हैं, आप बस खरीद रहे हैं, खरीद करके फिर सबमिट कर देना। अभी के टाइम पे पैसा बहाना ज्यादा आसान है कंपेरेटिवली खुद से मेहनत करना। तो वो चीज मत करो यार। असाइनमेंट अगर आपने अगर परचेस करना है तो ऐसा परचेस करो जिसको आप खुद से लिख सको। खुद से लिखने के बहुत सारे फायदे हैं आपके, ठीक है ना। आपको नॉलेज मिलेगा किस तरह से आपसे एग्जामिनेशन में सवाल पूछे जाएंगे, वो एक आइडिया आपका होगा। किस तरीके से आपको आंसर को अटेम्प्ट करना है एग्जामिनेशन में, वो आपको एक आइडिया होगा। तो बहुत जरूरी है कि आंसर्स आप खुद से लिखें और खुद से लिख करके सबमिट करें। तो ये असाइनमेंट जो है ले करके आप, मेरा तो बेस्ट सजेशन होगा कि आप खुद से आंसर को ढूंढ करके लिखें, पर जिनके पास समय नहीं है वो Assignments को परचेस कर सकते हैं, ठीक है। मैं भी असाइनमेंट सेल करता हूँ, बट फिर भी मेरा सजेशन यही होगा कि Assignments आप मत खरीदो, बुक में खुद से सर्च करो आंसर्स को और खुद से फिर लिखो। पर स्टिल अगर किसी के पास टाइम नहीं है, कोई जॉब करता है, तो डेफिनेटली उनके पास टाइम की कमी है, तो उस केस में आप Assignments परचेस कर सकते हो, लेकिन एटलीस्ट लिखने का काम जो है खुद से कर लो यार, ठीक है ना। ढूंढना नहीं पड़ेगा आपको आंसर, आंसर मैं दे दूंगा आपको, लेकिन कम से कम लिखने का काम खुद से कर लो। बहुत जरूरी है वो काम खुद से करना, क्योंकि इससे आपको एग्जामिनेशन के बारे में बहुत आइडिया हो जाता है, ठीक है ना। तो ये तो बात हो गई असाइनमेंट की। अब बात कर लेते हैं, you know आने वाले समय में जल्दी ही आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे तरीके से स्टार्ट कर दो। यहाँ देखो मैंने अपना WEBSITE खोल करके रखा हुआ है, WEBSITE का नाम है Commerce ePathshala। आप यहाँ पे जैसे ही आएंगे, आने के बाद देखो यहाँ पे ये IGNOU mcom न्यू में आपने क्लिक करना है। अगर आप न्यू वाले हो तो न्यू, न्यू पे, ओल्ड वाले हो तो ओल्ड पे करना है। न्यू वालों पे करोगे तो आपको first semester, second semester, third semester, fourth semester, ये सारा का सारा जो है ये लिंक आपको दिख जाएगा। इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार, बट ये है न्यू वाला। ओल्ड वाले पे अगर आप जाओगे तो देखो ये पुराना वाला भी आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। अब आपने क्वेश्चन आंसर कैसे एक्सेस करना है, सपोज आपको एमसीओ वन की स्टडी करनी है, आप फर्स्ट सेमेस्टर में हो, इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ जाएंगे चैप्टर वाइज, ठीक है। इसमें से कोई भी आंसर आपको चाहिए, आपने क्लिक here पे क्लिक किया, आपको आंसर जो है दिख गया, आपने इसको पढ़ लिया, एग्जाम की तैयारी आपकी हो गई, ठीक है ना। तो ये एक तरीका है सभी में, जो जो यहाँ पे वेबसाइट्स खुल रहे हैं इन सभी में वो सारी चीजें जो है आप कर सकते हो। ओके, बगल में देखो यूट्यूब लेक्चर्स का ऑप्शन, आपको यूट्यूब लेक्चर सुनना है, इसके ऊपर आप क्लिक, क्लिक करोगे, यूट्यूब का लेक्चर जो है आपके लिए स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, पूरा का पूरा लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा, जो भी आपने वॉच करना है वो सारी की सारी चीजें जो है आप यहाँ पे बहुत ही आसानी से वॉच कर सकते हैं।
Stop buying things with your credit.
आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाती है ऐसा करने से, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें अवेलेबल है। इवन मैं फ्री Assignments भी अपने वेबसाइट पर डाल दूंगा। असाइनमेंट जो है मैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट करने वाला हूँ। ऑलरेडी मैंने फ्री करके रखा हुआ है नोट्स के साथ, बट मैं ऐसे भी अब Assignments को फ्री में ही आपको दूंगा, बट वो वेबसाइट से रहेगा, आपको वेबसाइट पे विजिट करके जो है यहाँ से देख करके आप लिख सकते हो। ठीक है, पीडीएफ मैं आपको नहीं दूंगा, लेकिन अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए वो चार्जेबल होगा। फी बहुत ही कम रखने वाला हूं मैं, लेकिन वो अभी टाइम है, वो नेक्स्ट सेशन से होगा। इस वाले सेशन में मुझे बहुत सारी कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस वगैरह जो है वेबसाइट पे करनी है, तो इस वाले सेशन में नोट्स और Assignments चार्जेबल है, लेकिन जो नोट्स खरीद रहे हैं उसके लिए असाइनमेंट चार्जेबल नहीं है। नोट्स आपको मिल जाएंगे, उसके साथ असाइनमेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। ठीक है, बट अगर आप सिर्फ असाइनमेंट लेंगे तो फिर आपको जो है फिफ्टी रुपीज पर पेपर जो है पे करना है, जो कि लास्ट सेमेस्टर में भी कई सारे स्टूडेंट्स ने उसी प्राइस पे लिया था। ठीक है ना, तो ये आप कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से आप स्टडी कर सकते हो। साथ ही साथ जैसे कि मैंने बताया नोट्स हमारे पास अवेलेबल है, तो नोट्स आप जब भी आपको चाहिए होगा आप हमें कॉल या फिर व्हाट्सएप कर लेना हमारे फोन नंबर पे, जो कि है eight one zero one zero six five three. Contact us में जाकर के आप हमें फॉलो कर सकते हो Commerce ePathshala Facebook page पे, हमारे TELEGRAM Channel पे। So you can follow us at anywhere you want. And study material आपको पता करना है, यहाँ से आप स्टडी मटेरियल का स्टेटस चेक कर लो, कहाँ तक पहुंचा आपका स्टडी मटेरियल, है ना। आप बीकॉम के स्टूडेंट हो, यहाँ से कर लो। IGNOU क्विक लिंक्स में जाकर के आप हर एक चीज कर सकते हो, यहाँ पे हर एक चीज आप कर सकते हो। आपको अपना you know ID card download करना है, आपको अपना प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करना है, आपको अपना ऑनलाइन एडमिशन कराना है, रजिस्ट्रेशन कराना है, एडमिशन का स्टेटस चेक करना है, कुछ भी आप यहाँ पे बड़ी आसानी से आकर के कर सकते हो। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, बहुत ही अच्छा वेबसाइट है, आप यहाँ पे विजिट करके एक बार चेक करें इसको अच्छे तरीके से। एंड यस, बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर हो सकता है आपको यहाँ पे ना मिले, तो मैं धीरे धीरे वेबसाइट के ऊपर काम कर रहा हूँ, बट नोट्स हमारे पास बहुत ही इजीली अवेलेबल है सारे के सारे सब्जेक्ट्स के लिए। ठीक है, तो this is the end of this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय बाय, थैंक यू।